हेलो दोस्तों, आज के current affairs के क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, के फोर के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह एक परमाणु बैलिस्टिक मिसाइल है जिसे अरिहंत श्रेणी की परमाणु पनडुब्बी में तैनात किया जाएगा। इसकी मारक क्षमता 750 किलोमीटर है और इसे anti ballistic missile defence system द्वारा ट्रैक नहीं किया जा सकता। उपरोक्त कथनों में से कौन सा सही है? देखिए जो इसका स्टेटमेंट फर्स्ट है वो सही है, ठीक है। देखिए अभी हाल ही में भारत ने के फोर परमाणु बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया है जिसकी मारक क्षमता 3500 किलोमीटर है। देखिए इसका परीक्षण रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन द्वारा आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम तट पर एक जलमग्न पोंटून से किया गया। देखिए एक पोंटून से किया गया प्रक्षेपण पनडुब्बी से किए गए प्रक्षेपण जैसा ही होता है। इसे अरिहंत श्रेणी की परमाणु पनडुब्बी में तैनात किया जाएगा जिससे भारत को समुद्र के अंदर से परमाणु हथियारों को लॉन्च करने की क्षमता प्राप्त होगी। देखिए भारतीय नौसेना के पास आईएनएस अरिहंत ही एकमात्र ऐसी पनडुब्बी है जो परमाणु क्षमता से लैस है। इसमें पहले से ही के फिफ्टीन के फिफ्टीन सागरिका और बी ओ फाइव मिसाइलें लैस हैं, ठीक है। देखिए इसमें क्या है, इसकी जो मारक क्षमता है ये है आपके 750 किलोमीटर। अब इसके साथ आपका ये के फोर ज्वाइंट हो गया और ये हो गया आपका 3500 किलोमीटर की मारक क्षमता वाला। देखिए के फोर की अन्य विशेषता यह है कि इसे anti ballistic missile defence system track नहीं कर सकता। और दूसरी चीज, यह 200 किलोग्राम वजनी परमाणु हथियार ले जाने में सक्षम है। देखिए इस मिसाइल की चक्रीय त्रुटि प्रायिकता चीन की मिसाइलों की तुलना में बहुत कम है। चक्रीय त्रुटि प्रायिकता मिसाइल की सटीकता निर्धारित करती है, अर्थात देखिए चक्रीय त्रुटि प्रायिकता जितनी कम होगी मिसाइल लक्ष्य भेदने की क्षमता उतनी ही सटीक होगी, ठीक है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू, निम्नलिखित में से किस यूरिया संयंत्र का पुनरुद्धार हिंदुस्तान उर्वरक एवं रसायन लिमिटेड द्वारा किया जा रहा है? गोरखपुर यूरिया संयंत्र, रामागुंडम यूरिया संयंत्र, सिंदरी यूरिया संयंत्र, बरौनी यूरिया संयंत्र। देखिए जो इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन बी। इसमें देखिए गोरखपुर यूरिया संयंत्र, सिंदरी यूरिया संयंत्र और बरौनी यूरिया संयंत्र। देखिए यह चर्चा में क्यों है? अभी हाल ही में केंद्रीय रसायन एवं उर्वरक मंत्रालय द्वारा हिंदुस्तान उर्वरक एवं रसायन लिमिटेड का लोगो और स्लोगन अभी जारी किया गया है, जिसकी वजह से यह चर्चा में है। देखिए वो स्लोगन क्या है? स्लोगन है अपना यूरिया सोना उगले, ये इनका स्लोगन है।
देखिए, केंद्रीय रसायन एवं उर्वरक मंत्रालय ने जैविक सामग्री और सूक्ष्म पोषक तत्वों सहित उर्वरकों के संतुलित उपयोग पर जोर दिया है। देखिए, देश को यूरिया उत्पादन के क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनाने के उद्देश्य से सरकार ने वर्ष 2016 में गोरखपुर, सिंदरी और बरौनी में स्थित तीन यूरिया संयंत्रों के पुनरुद्धार की स्वीकृति दी है। देखिए, आपके गोरखपुर ये उत्तर प्रदेश में है, सिंदरी यूरिया संयंत्र जो है आपके बिहार में है और बरौनी जो है ये आपका झारखंड में है। देखिए, इन तीनों यूरिया संयंत्र के पुनरुद्धार का कार्य HURL द्वारा किया जा रहा है। भारत के प्रधानमंत्री द्वारा कुल पांच प्रमुख बंद उर्वरक संयंत्रों का पुनरुद्धार किए जाने की बात कही गई थी, जिनमें से तीन इकाइयों गोरखपुर, सिंदरी और बरौनी का पुनरुद्धार HURL द्वारा किया जा रहा है। देखिए, बाकी दो इकाइयां कौन सी है, कौन कौन सी हैं? देखिए, रामागुंडम जो तेलंगाना में है और तालचर ये उड़ीसा में है। इन पे भी जल्दी प्रारंभ हो जाएगी अभी, ठीक है। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। गोंड जनजाति भारत की सबसे बड़ी जनजाति है। बैगा जनजाति विशेष रूप से कमजोर जनजाति समूहों में से एक है। खोंड जनजाति विशेष तौर पर उड़ीसा राज्य की पहाड़ियों और जंगलों में निवास करती है। उपरोक्त कथनों में से कौन सा सही है? देखिए, तीनों ही स्टेटमेंट सही है, ठीक है। देखिए, गोंड जनजाति विश्व के सबसे बड़े आदिवासी समूहों में से एक है। यह भारत की सबसे बड़ी जनजाति है। देखिए, इसका संबंध प्राक द्रविड़ प्रजाति से है। देखिए, ये ज्यादातर मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, गुजरात, झारखंड, कर्नाटक, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा में रहते हैं। देखिए, गोंड चार जनजातियों में विभाजित है। पहला है आपका राजगोंड, दूसरा है माड़िया गोंड और तीसरा है ध्रुवे गोंड और चौथा है खतुलवार गोंड, ठीक है। देखिए, गोंड जनजाति का प्रधान व्यवसाय कृषि है, किंतु ये कृषि के साथ साथ पशुपालन भी करते हैं। इनका मुख्य भोजन बाजरा है, जिसे ये लोग दो प्रकार से ग्रहण करते हैं। देखिए, गोंड जनजाति का मानना है कि पृथ्वी, जल और वायु देवताओं द्वारा शासित है। अधिकांश गोंड हिंदू धर्म को मानते हैं और बारह देव की पूजा करते हैं। देखिए, भारत के संविधान में इन्हें अनुसूचित जाति के रूप में अधिसूचित किया गया है, ठीक है। देखिए, बात करते हैं बैगा जनजाति की।
बैगा जनजाति मुख्य रूप से मध्य प्रदेश में रहती हैं। बैगा जनजाति विशेष रूप से कमजोर जनजाति समूहों में से एक है, किंतु ये छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल और उत्तर प्रदेश में भी निवास करती हैं। देखिए इनकी छह उपजातियां हैं, जिसमें है आपका बिजवार, नरोटिया, भरोटिया, नाहर, राय भैना और कढ़ भैना। ठीक है, देखिए बैगा लोग बैगनी बोली बोलते हैं, जो गोंडी बोली से प्रभावित छत्तीसगढ़ी बोली का ही एक रूप है। देखिए परंपरागत रूप से बैगा लोग अर्ध खाना बदोश जीवन जीते थे और झूम कृषि करते थे, किंतु अब ये आजीविका के लिए मुख्य रूप से लघु वन उत्पादों पर निर्भर है। इनका प्राथमिक वन उत्पाद जो है बांस है। देखिए बैगा जनजाति की महिलाएं अपने शरीर पर विभिन्न प्रकार के टैटू गुदवाने के लिए प्रसिद्ध हैं। देखिए बात करते हैं खोड़ जनजाति की, तो देखिए खोड़ जनजाति विशेष तौर पर उड़ीसा राज्य की पहाड़ियों और जंगलों में निवास करती हैं। यह जनजाति कुई द्रविड़ भाषा और इसकी दक्षिणी बोली कुवी बोलती हैं। देखिए अधिकांश खोड़ अब चावल की खेती करते हैं, लेकिन कुटिया खोड़ जैसे कुछ समूह अभी भी झूम कृषि करते हैं। देखिए उड़ीसा की नियामगिरी पहाड़ियों में डोंगरी खोड़ निवास करते हैं, जो विशेष रूप से कमजोर जनजाति समूह है। ठीक है, चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, हाल ही में डब्ल्यू एच ओ ने भारत में विकसित न्यूमोकोकल वैक्सीन को आरंभिक स्तर पर स्वीकृति दी है। इस संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? इस वैक्सीन को सी एस I R Pune द्वारा विकसित किया गया है। इस वैक्सीन के सभी चरणों का परीक्षण गाम्बिया में किया गया है। देखिए यह दोनों ही स्टेटमेंट सही नहीं है। ठीक है, देखिए विश्व स्वास्थ्य संगठन ने पुणे में स्थित सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया द्वारा विकसित न्यूमोकोकल वैक्सीन न्यूमोसिल को आरंभिक स्तर पर स्वीकृति प्रदान कर दी है। देखिए न्यूमोसिल एक संयुक्त वैक्सीन है जो एक कमजोर एंटीजन के प्रति मजबूत प्रतिरक्षा प्रतिक्रिया का निर्माण करती है। इस वैक्सीन की प्रभावकारिता का परीक्षण पहले से ही स्वीकृत न्यूमोकोकल वैक्सीन के प्रति किया गया था। देखिए वैक्सीन को तीसरे चरण के परीक्षण के लिए परिणामों के आधार पर यह स्वीकृति दी गई कि तीसरे चरण का परीक्षण पश्चिमी अफ्रीकी देश गाम्बिया में 2250 बच्चों पर किया गया था। ठीक है, पहले और दूसरे चरण का जो परीक्षण है वो भारत में किया गया था। देखिए न्यूमोकोकल टीकाकरण एक विशिष्ट प्रकार के फेफड़ों के संक्रमण को रोकने की विधि है जो न्यूमोकोकस नामक जीवाणु से कारण होता है।
देखिए, न्यूमोकोकस बैक्टीरिया के 80 से अधिक प्रकारों में से 23 को वैक्सीन द्वारा उपचारित किया जाता है। शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली को उत्तेजित करने के लिए इस वैक्सीन को शरीर में इंजेक्ट किया जाता है और इससे एंटीबॉडी का उत्पादन होता है। यह एंटीबॉडी न्यूमोकोकस बैक्टीरिया से प्रतिरक्षा प्रदान करता है। देखिए, न्यूमोकोकस बैक्टीरिया के अलावा अन्य रोगाणु के कारण होने वाली निमोनिया से सुरक्षा प्रदान नहीं करता है। ठीक है, चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, इरावदी डॉल्फिन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसे आईयूसीएन की लाल सूची में संकटग्रस्त की श्रेणी में रखा गया है। इसका प्रकृति वास्य स्थल म्यांमार की इरावदी नदी है। उपरोक्त कथनों में से कौन सा सही है? देखिए दोनों ही स्टेटमेंट सही है। ठीक है, देखिए यह चर्चा में क्यों है? अभी हाल ही में डॉल्फिन जनगणना के अनुसार उड़ीसा की चिल्का झील में इरावदी डॉल्फिन की संख्या बताई गई, जिसमें थी एक सौ छियालीस। ठीक है, जिसकी वजह से यह चर्चा में है। देखिए इरावदी डॉल्फिन एक सुंदर स्तनपायी जलीय जीव है। इसे अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संघ की लाल सूची में संकटग्रस्त श्रेणी में रखा गया है। देखिए इसका जो नाम है, वैज्ञानिक नाम है आर्काले ब्रेविरियो स्ट्रीट। ठीक है, देखिए इसकी दो प्रजातियां हैं, एक तो है इरावदी डॉल्फिन और दूसरा है स्नब फिन डॉल्फिन। ठीक है, यह जो प्रजाति है इसका नाम म्यांमार के इरावदी नदी के नाम पर रखा गया था। देखिए इरावदी नदी में ये बड़ी संख्या में पाई जाती हैं। इरावदी नदी इनका प्राकृतिक वास्य स्थल है। देखिए चिल्का झील में इरावदी डॉल्फिनों का प्राकृतिक आवास है। इसका जल स्थिर होने के कारण यह डॉल्फिन के लिए अनुकूल है। देखिए डॉल्फिन की जनगणना जो हुई है हाइड्रोफोन निगरानी तकनीक के प्रयोग के द्वारा की गई है। ठीक है, देखिए हाइड्रोफोन एक माइक्रोफोन है जिससे यह पानी के नीचे की आवाज को रिकॉर्ड करने या सुनने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.